अस्सलाम वालेकुम everyone, this is Maaz Ahmed Siddiqui and welcome to my YouTube channel. So इस वीडियो में हम CALCI VIRUS के बारे में डिस्कस करेंगे, तो चलें शुरू करते हैं। Basically feline calci virus upper respiratory tract को और ओरल कैविटी को अफेक्ट करता है कैट की। अब ये वायरस स्प्रेड कैसे होता है कैट्स में? तो ये वायरस बेसिकली किसी भी कंटामिनेटेड एरिया से जहाँ पे वायरस है कैट में आ सकता है, और अगर इन्फेक्टेड कैट है, इन्फेक्टेड कैट के साथ दूसरी कैट अगर अटैच होती है, फूड बाउल शेयर करती है, लिटर ट्रे शेयर करती है, या उसको स्नीजिंग कफिंग होती है, तो उसके ओरल रूट या उसके जो है नेज़ल रूट से कैट इन्फेक्टेड हो सकती है। सबसे पहले हम इसके क्लिनिकल साइंस के बारे में बात करेंगे। ये अपर रिस्पायरेटरी ट्रैक और इसके साथ ओरल कैविटी को अफेक्ट करती है, जिसमें माउथ में, टंग में लीजन्स बन जाते हैं, हार्ड पैलेट पे इवन के साथ में नेज़ल डिस्चार्ज और ऑकुलर डिस्चार्ज होता है, स्नीजिंग होती है कैट को, कफिंग होती है, और अगर ज़्यादा सीवियर कंडीशन हो तो उसमें लम्फ नोड की स्वेलिंग भी हो जाती है, कैट को फीवर हो जाता है और लिथार्जी भी हो जाती है कैट को। अब आपने कैट का ट्रीटमेंट कैसे करना है? ट्रीटमेंट में ये है कि आप सबसे पहले तो प्रॉपर इसकी डायग्नोसिस करेंगे। डायग्नोसिस के बाद आप जो है वो इसकी जो क्लिनिकल साइंस आ रहे हैं आ, उसके बेस पे आप इसका ट्रीटमेंट करेंगे। अब ट्रीटमेंट में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ सपोर्टिव थेरेपी है। सपोर्टिव थेरेपी कैट में जितनी भी वीकनेस है, डिहाइड्रेशन है या कोई और प्रॉब्लम है, तो सपोर्टिव थेरेपी बेसिकली उसको हेल्प आउट करती है इसमें। दूसरी चीज़, आपने ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक यूज़ करनी है जो बेसिकली सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन को कंट्रोल करेगा। उसके साथ आपने कैट के जो भी साइन एंड सिम्टम्स आपको नज़र आ रहे हैं, लाइक ओरल रीजन है, ओरल उसके माउथ के अंदर, तो उस पर आप जो है उस रिलेटेड मेडिसिन यूज़ करेंगे। फ्लैजल आप यूज़ कर सकते हैं, साथ में सोमोजेल यूज़ कर सकते हैं अगर आपको कोई ब्लिस्टर या लीजन्स वगैरह नज़र आ रहे हैं। और लम्फ नोड की स्वेलिंग है, फीवर है, तो उसमें जो है वो आप एनसिड यूज़ कर सकते हैं। वो बेसिकली उसकी स्वेलिंग को भी ख़त्म करेगा और साथ में जो उसका फीवर है उसको भी ख़त्म करेगा। अब जहाँ तक इसकी प्रिवेंशन की बात है, तो प्रिवेंशन में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ यह है कि अगर कोई कैट इल हो जाए, बीमार हो जाए, तो आपने उसको बाकी कैट से जो है क्वारंटीन कर देना है, सेपरेट रखना है, बाकी कैट्स के साथ नहीं आने देना। इवन कि आप कोई क्लिनिक पे भी कोई केस ट्रीट करते हैं तो प्रॉपर जब आप उसके ट्रीटमेंट कर लें, उसके बाद अपने जितने भी इंस्ट्रूमेंट्स हैं या टेबल है उसको प्रॉपर तरीके से आपने सैनिटाइज़ कर देना है। या घर में भी अगर वो कैट है वो दूसरे टॉयज़ के साथ खेल रही है तो आपने उनको प्रॉपर जो है वो सैनिटाइज़ कर देने हैं, आपने एरिया को प्रॉपर तरीके से सैनिटाइज़ कर देना है। अब आप चाह रहे हैं कि आपकी कैट को CALCI VIRUS का प्रॉब्लम ना हो, तो आपने जो है वो वैक्सीनेशन करवा लेनी है।
वैक्सीनेशन ऐसे है कि दो डोजेज़ लगती हैं, उसके बाद फिर हर साल एनुअल बूस्टर लगता है किटन को। तो इस तरीके से आप जो है वो CALCI VIRUS से बच सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप इसमें मज़ीद कोई इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। Thank you so much.